नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्तियों की, नई भर्तियों की और जो पुरानी भर्तियां हैं उसके परिणाम इत्यादि की। उसके बाद में बात करेंगे तदर्थ शिक्षकों की थोड़ा सा, और लास्ट में हम लोग बात करने वाले हैं बीएड वर्सेस बीटीसी मामले की। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी यूपी ट्रिपल एस सी की परीक्षा पीईटी की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी किरण प्रकाशन की इस महत्वपूर्ण पुस्तक को ले सकते हैं। वैसे तो यूपी ट्रिपल एस सी की बहुत सारी पुस्तकें हैं, आप लोग एक बार किरण प्रकाशन की इस पुस्तक को भी देख सकते हैं। और जो यूपी ट्रिपल एस सी के सिलेबस है, जिस हिसाब से प्रश्न यूपी ट्रिपल एस सी में पूछे जाते हैं उसी के हिसाब से ये पुस्तकें किरण प्रकाशन की तैयार की गई हैं। सभी कापी किताबों की दुकानों में आपको ये पुस्तकें मिल जाएंगी पीईटी की। और अगर आप लोग ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो उसकी लिंक्स इत्यादि मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इंग्लिश मीडियम में भी ये पुस्तकें उपलब्ध हैं और हिंदी मीडियम में भी ये पुस्तकें उपलब्ध। किरण प्रकाशन की प्रैक्टिस सेट भी आती है, सॉल्व पेपर भी आती है और यहाँ पर संपूर्ण गाइड भी आती है, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे ये एक प्रैक्टिस सेट है, इसमें सॉल्व पेपर भी है पिछला वाला, और इसमें पचहत्तर सौ से ज़्यादा वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए हुए हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए पूरा का पूरा जो सिलेबस है वो कवर किया गया है और कितने सेट हैं इसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और ये जो पुस्तक आप लोग देख देख सकते हैं, इसमें जो यूपी ट्रिपल एस सी की पुरानी परीक्षाएं हुई हैं उसका सॉल्व पेपर भी है। ये देखिए पूरा का पूरा, चाहे वो चकबंदी lekhpal की भर्ती हो, अकाउंटेंट की भर्ती हो, या जितनी भर्तियाँ हुई हैं सभी भर्तियों के यहाँ पर आपको सॉल्व पेपर भी देखने को मिले। चलिए शुरू करते हैं अब आज की सूचनाओं को। और सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे यूपी ट्रिपल एस सी की नई भर्ती की। तो नई भर्ती के बारे में मैंने आप लोगों से बताया था कि बत्तीस सौ सड़सठ पदों के लिए एक अभी हाल ही में विज्ञापन आना, सितंबर के महीने में आवेदन शुरू हो जाएंगे और वो भर्ती है ए जी टी ए की, पीईटी 2021 के अंतर्गत ही होगी। और जूनियर असिस्टेंट की जो नई भर्ती आनी थी, चूंकि 2019 की भर्ती अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है, 16 वाले जो विद्यार्थी हैं उनको अभी अलॉटमेंट अभी हुआ नहीं है, इनका अलॉटमेंट अब सितंबर में होने की गुंजाइश है। आज ये छात्र यूपी ट्रिपल एस सी गए भी थे। ये यूपी ट्रिपल एस सी की तस्वीरें हैं और वहाँ पर वार्ता हुई है, कुछ जानकारियाँ मिली हैं। जानकारी यही मिली है कि इनके जो अलॉटमेंट होना है 2016 वाले जो छात्र हैं उसमें थोड़ा देरी लगेगी। तो जो जहाँ पर इनका अभी तक अलॉटमेंट नहीं हो पाया है, सितंबर के महीने में होगा। 2019 का जो परिणाम है उसमें भी देरी हो रही है, तो वो पहले ये जानकारी दी गई थी कि अगस्त में आएगा, अब अगस्त में आना असंभव है। चूँकि lekhpal भर्ती ये बताया गया है कि lekhpal भर्ती में लगा हुआ है चयन बोर्ड और एएनएम की जो परिणाम है वो जारी करना चयन बोर्ड को, और lekhpal का जो परीक्षा बहुत सारी चीज़ें हैं, तो इसकी वजह से थोड़ा सा और देरी हो रही है परिणामों को लेकर के। जो भी परिणाम जारी होने थे यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा उनमें अब आपको देरी देखने को मिलेगी।
और जूनियर असिस्टेंट का जो उन्नीस वाला परिणाम है वो अब सितंबर में खिसक रहा है। इसकी वजह से जो नई वैकेंसी बत्तीस सौ पदों पर आनी थी उसमें देरी होगी। और अब ये है कि दो हज़ार बाईस वाला जो पीईटी जिसके आवेदन हो रहे हैं उसमें आने की संभावना है। अगर इक्कीस की बात करें तो इक्कीस वाले में कुछ विज्ञापन निकलेंगे, ज़्यादा नहीं है। यही जो बताया अभी आपसे बत्तीस सौ सड़सठ ए जी टी ए का विज्ञापन निकलेगा। और एक विज्ञापन की चर्चा और चल रही है, वो विज्ञापन है सहायक लेखाकार की भर्ती, जो कई दिनों से विद्यार्थी मांग कर रहे हैं, जिसके लिए प्रदर्शन भी हो चुके हैं, दो बार भर्ती की निरस्त भी हो चुकी है। अकाउंट ऑडिटर की भर्ती के जो अधियाचन है वो यूपी ट्रिपल एस सी पहुंच चुका है। अधियाचन तो जूनियर इंजीनियर का भी है, जेई का भी पड़ा हुआ है, लेकिन उसके आने में अभी देरी लगेगी। जेई की वैकेंसी को आने में देरी लगेगी। अकाउंट ऑडिटर का विज्ञापन और आपको एजीटीए का विज्ञापन, ये जो दो विज्ञापन है वो आपको जल्दी देखने को मिल सकते हैं। और जानकारी ये मिली है कि जो ज़्यादातर जो भर्तियां हैं वो अब पीईटी दो हज़ार बाईस के द्वारा ही आएंगी, चाहे लोअर की भर्तियां हों, चाहे वो सहायक सांख्यिकी अधिकारी का भी अधियाचन आ चुका है और लोअर के भी काफ़ी पदों का अधियाचन यूपी ट्रिपल एस सी पहुंच चुका है। परिणाम वाली बात, अधियाचन मैंने आपको बता ही दिया है कि एजीटीए इत्यादि का जो अधियाचन है वो तो विज्ञापन निकलेगा ही निकलेगा। और इसी के साथ में जो अकाउंट ऑडिटर की भर्ती है, सहायक लेखाकार की भर्ती है, उसका भी विज्ञापन इसी वाले जारी हो सकता है। और बाकी की जो लोअर की भर्ती है और जो अन्य भर्ती हैं उनका जो विज्ञापन है वो दूसरे वाले पीटी से होगा। परिणाम में फिर से एक बार आपको देरी देखने को मिल सकती है। अब हम लोग बात करते हैं तदर्थ शिक्षकों के पद जोड़ने की मांग, जहां पर मैंने दोपहर में एक वीडियो बनाया था और आप लोगों को जानकारी दी थी कि इनके पदों को जोड़ने को लेकर के कोर्ट में याचिका डा, डाली जा रही है। तो वहीं पर युवा मंच के द्वारा मुख्यमंत्री को ईमेल के द्वारा एक पत्र भेजा गया, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसमें कहा गया कि अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में सुप्रीम कोर्ट तिरासी सौ आब्लिक दो हज़ार सोलह के आदेश का अनुपालन करते हुए तदर्थ शिक्षकों सहित सभी खाली पदों का अधियाचन माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड भिजवाने के संबंध में आवश्यक कार्रवाई है। तो ये मांग की गई है कि तदर्थ के शिक्षकों के साथ साथ में जितने भी रिक्त पद हैं सभी पदों का जो अधियाचन फिर से एक बार चयन बोर्ड भेजा जाए और ये जो विज्ञापन चल रहा है इसी में इन पदों को जोड़ दिया जाए। बहुत सारी बातें इस पत्र में लिखी हैं, जो संजय सिंह का आर्डर है उसे संबंधित सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, और यहाँ पर यह मांग की गई है कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश का अनुपालन करते हुए अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में कार्यरत सभी वैतनिक एवं अवैतनिक तदर्थ शिक्षकों के पदों को खाली मानते हुए उनके पदों का अधियाचन माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में भिजवा दिया जाए। तो ये मांग की गई। और अब हम लोग बात करेंगे आ, कल इस समय तक हो जाएगा फैसला कि बीएड प्राथमिक में रहेगा या नहीं रहेगा। राजस्थान में बाढ़ हो गया है और पूरे देश की निगाहें, जितने भी राज्य हैं सभी की निगाहें, उत्तर प्रदेश भी पीड़ित है चूँकि इनकी टीईटी की मार्कशीट रुकी हुई है, हाई कोर्ट में केस चल रहा है और इसी तरीके से एमपी में केस पड़ा हुआ है, बंगाल में भी मामला बहुत टाइट है बीएड को लेकर के।
और हरियाणा के बारे में आपको पता ही है और पंजाब के बारे में। बहुत सारे जो राज्य हैं वहाँ पर बीएड को बाहर करने को लेकर के मामले हाई कोर्ट में लंबित हैं। कुछ राज्यों ने तो मौका ही नहीं दिया है और कुछ ने मौका दिया है। अब कल इस केस की सुनवाई होनी है और लगभग ये फाइनल सुनवाई है। सारी की सारी जो दलीलें हैं वो हो चुकी हैं। ये आप लोग देख सकते हैं, ये केस है 19 तारीख को इसकी सुनवाई होनी थी, लेकिन किसी कारणवश सुनवाई नहीं हो सकी। आपको तो पता ही है कि ये बेंच उस दिन बैठी नहीं थी और यही बेंच फैसला सुनाने वाली है 19 तारीख को। और इसकी जो अगली डेट है वो 26 जुलाई लगा दी गई है। ये देखिए 26 जुलाई को सुनवाई होनी है और ये 18 नंबर आइटम पर कोर्ट नंबर 13 में सुनवाई होनी है। बेंच आपकी वही justice Dinesh Maheshwari and honourable mister justice honourable justice Aniruddha Bose. और यहाँ पर अगर आप स्टेटस देखेंगे तो यह यहाँ पर देखिए लिखा हुआ डिस्पोजल और final disposal at admission stage, तो ये लगभग फाइनल है। और हालांकि कोर्ट के बारे में आप बिल्कुल नहीं कह सकते, कोई भी नहीं कह सकता दुनिया में कि फाइनल आर्डर आ ही जाएगा। हो सकता है कि आर्डर हाँ सुरक्षित तो होगा ही होगा ही, लेकिन हो सकता है कुछ और भी किसी को मौका दे दिया जाए, क्योंकि कुछ और भी याचिकाएं हैं, कुछ और भी वकील हैं। लेकिन लगभग जो सुनवाई है वो समाप्त हो चुकी है। मैंने पहले ही बताया था सुप्रीम कोर्ट में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता, समय हाई कोर्ट में लगता है और ये उम्मीद है कि ये ऑर्डर आ जाएगा। तो जो ये अठारह नंबर पर सुनवाई होनी है, आइटम आइटम नंबर अठारह है, कोर्ट नंबर तेरह है, तो ये उम्मीद है कि लगभग एक दो बजे के पास, एक दो बजे के आसपास इसके बारे में जो है जानकारी मिल जाएगी कि कल आर्डर आता है या नहीं आता है और बीएड प्राथमिक में रहेगा या नहीं रहेगा, या जिस तरीके से जोधपुर की हाईकोर्ट ने बाहर कर दिया उसी तरीके से बाहर हो जाएगा, या एनसीटी ने जो आदेश 28 जून 2018 को जारी किया था वो वैध है या अवैध है। जो भी जानकारी होगी मैं आपको इस चैनल के माध्यम से दे दूंगा। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो आपके काम को तो लाइक अवश्य कर दिया करें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।